स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग मैं आपके साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों, इस video Class में हम क्या स्टडी करने वाले हैं? तो आज बच्चों हम पढ़ने वाले हैं कि जो समर सीजन होता है, ठीक है, गर्मी के दिनों में हमको कैसा ड्रेस पहनना चाहिए? तो लाइट कलर के ड्रेस या white colour के ड्रेस पहनने चाहिए या ऐसे ड्रेस पहनने चाहिए जिसका कलर हल्का होता है। और हमको गर्मी के दिनों में आ, सर्दी में winter में हमको ऐसे ड्रेस पहनने चाहिए जिसका जो black colour के ड्रेस पहनिए आपको अच्छा कंफर्टेबल फील होगा, ठीक है, या फिर dark colour का ड्रेस पहनिए आपको अच्छा फील होगा। तो ऐसा सर्दी और गर्मी में अलग अलग ड्रेस पहनने की क्या ज़रूरत पड़ गई, ये मेरा क्वेश्चन नहीं है, ये क्वेश्चन है चीकू का मुंशीलाल जी से और यही क्वेश्चन आपका है श्वेता माँ से, ठीक है। तो आप लोगों ने क्वेश्चन मुझसे पूछा कि हम ऐसा क्यों करते हैं, तो उसके जवाब देखेंगे बच्चों हम आज इस वीडियो में। देखिए, सबसे पहली बात करते हैं हम कि हम आ, हम जो है dark colour के dress kyo pahanate hai. सबसे पहले हम सर्दी की बात करते हैं ना, winter सीजन की बात करते हैं। तो देखिए अब हम आ जाते हैं यहाँ पर winter में, ओके। तो देखिए winter है ना, winter में हम आ गए, यानी कि सर्दी के इस टाइम पे आ गए। अब सर्दी के टाइम पे सपोज करो कि चीकू ने जो है ना वो कैसा पहना हुआ है, black colour का ड्रेस पहना है, ठीक है। कौन सा ड्रेस पहना है, black colour का ड्रेस पहना है, ठीक है। अब ये black colour ये क्या करता है, black colour होता कैसे है, तो black colour का ड्रेस ब्लैक दिखाई क्यों दे रहा है, बात तो यहाँ पर ये है। तो होगा क्या कि सनलाइट से जो यहाँ पर सनलाइट आ रही है, तो यहाँ से सनलाइट में बच्चों आपको पता है ना कि कितने कलर होते हैं, सातों रंग होते हैं। सनलाइट में हमारे पास सातों रंग ये अवेलेबल होते हैं, ठीक है। सात रंग हमारे लिए, अदरवाइज इससे भी ज़्यादा कहीं ज़्यादा रंग होते हैं। तो सातों कलर का अपना अपना वेवलेंथ होता है, अपना अपना वेवलेंथ होता है, मतलब कदम का चाल होता है, ठीक है। तो इनकी अपनी अपना इनका वेवलेंथ होता है, ओके। तो ये अब क्या होगा कि सनलाइट से जो कलर आ रहा है, सातों रंग आ रहे हैं, तो ये वाला ये ड्रेस जो ड्रेस चीकू ने पहन रखी है वो ड्रेस इसके ऊपर, इस ड्रेस के ऊपर जब red colour आएगा तो ये क्या करेगा, red colour को अपने पास ही रख लेगा, red colour को जाने नहीं देगा, ठीक है। अब देखो उसके बाद yellow colour आया, ऑरेंज कलर आया, ब्लू कलर आया, इंडिगो आया, ठीक है, वॉयलेट कलर आया, है ना। ऑल कलर्स को black colour ने किसी भी कलर को जाने नहीं दिया। जितने भी कलर आ रहे हैं, है ना, रेड आ रहा है सनलाइट में से जो red colour आया है उसको भी पकड़ के रख लिया, नहीं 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 तुम मुझे बहुत पसंद हो, मैं तुमको कहीं नहीं जाने दूंगा, है ना। तो red colour को पकड़ लिया। फिर ऑरेंज वाला आया, वाह ये भी अच्छा लग रहा है, ऑरेंज कलर को भी पकड़ लिया। फिर yellow colour आ रहा है, येलो को भी पकड़ लिया। उसके बाद ग्रीन आ रहा है, उसको भी पकड़ लिया। Blue, indigo, violet, all colours को पकड़ लिया, किसी भी कलर को जाने नहीं दिया। तो ऑल कलर्स को जब ये पकड़ लेता है ना, पकड़ के रखता है, तो क्या होगा, ऑल कलर्स से इसके अंदर हीट भी तो होती है, गर्मी होती है ना, सनलाइट में आपको गर्माहट महसूस नहीं होता है। और जब सारे ही लाइट को इसने पकड़ के रखा है, कैप्चर करके रखा है, तो सारी रेज जो है, सारी लाइट जो है, ये अपना हीट भी इसी कपड़े के अंदर ही रखेंगी, ठीक है, क्योंकि इसने इस, इसको सारे ही कलर पसंद आ गए हैं इस ड्रेस को। black colour का जो ड्रेस पहना हुआ है उस ड्रेस को सारे ही कलर पसंद आ गए हैं, ठीक है। जस्ट वेट, देखिए अगर अब ये black colour का ड्रेस है, ठीक है, तो इस black colour के ड्रेस को अगर यदि इस black colour के ड्रेस को और अगर पहनते हैं, ठीक है, ये black colour का ड्रेस पहनते हैं, तो इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि जो भी कलर आ रहा है ना, इस black colour ने ऑल कलर्स को अपने पास रख लिया है, एक भी कलर को यहाँ से जाने नहीं दिया, तो सारे कलर यहाँ पर रहेंगे। तो क्या होगा कि इन सारे कलर के अंदर अपना हीट होता है, है ना, गर्मी होती है। आप सनलाइट में आप बाहर क्या करो, धूप में ना आप रख दो, वो धूप में आप बर्तन रख दो, ग्लास आपने धूप में रख दिया, उस ग्लास को जब जाओगे, ये ग्लास है, ठीक है, स्टील का ग्लास है, इसको आपने धूप में रख दिया, जब आप इसको धूप में जा उसको टच करोगे और एक ग्लास आपने रखा है घर के अंदर, तो उस घर के अंदर वाले ग्लास को आपने टच किया तो वो ठंडा है, लेकिन जो धूप में ग्लास है उसको जब आप टच करेंगे तो आपको कैसा महसूस होगा, वो गर्म रहेगा। गर्म क्यों होता है? क्योंकि सनलाइट के अंदर फोटोन की एनर्जी होती है ना, उसके अंदर गर्माहट होती है, फोटोन की एनर्जी होती है, ठीक है। तो अब ये इसने इसका इस कलर ने क्या किया, किसी भी कलर को जाने नहीं दिया, सारे कलर को पकड़ रखा है, यानी कि सारे कलर की एनर्जी को भी पकड़ रखा है। तो अब क्या होगा, उन एनर्जी से आपका शरीर गर्म रहेगा, है ना, गर्माहट महसूस होगी। तो अगर winter में इस तरीके का ड्रेस पहना जाए या dark colour का ड्रेस पहना जाए तो उससे होगा क्या कि आपका शरीर गर्म रहेगा। और उस समय सर्दी में ये चीज़ आपकी रिक्वायरमेंट है कि आपको अपने शरीर को गर्म रखना है, क्योंकि सर्दी का मौसम है ना, तो आप अपने शरीर को गर्म रखना चाहते हैं। तो रिक्वायरमेंट कैसी है, रिक्वायरमेंट यानी कि ज़रूरत क्या है, ज़रूरत है हमारे शरीर को गर्म करने की, और ये उस गर्म करने में हमारी मदद कर रहा है। इस वजह से हम dark colour के ड्रेस या फिर हम black colour का ड्रेस पहनते हैं, कब, सर्दी में, ठीक है। अब हम बात करते हैं गर्मी में। तो गर्मी में देखो क्या होता है, गर्मी में हम पहनते हैं white colour का ड्रेस, ठीक है। तो अगर मैंने गर्मी में ये white colour का ड्रेस पहना है तो उससे मुझे क्या होने वाला है, क्या फ़ायदा मिलने वाला है। देखो इस white colour के ड्रेस से होगा क्या कि अब जितने भी कलर आ रहे हैं, है ना, ये white colour का ड्रेस क्या करता है कि एक भी कलर अपने पास नहीं रखेगा। इसके पास आएगा, देखो स्टार्टिंग से देखो आप, वायलेट कलर इस पर आया, कहाँ से आया, सनलाइट से तो आएगा ही, तो वायलेट कलर आएगा इस white पर, ये तो स्वेटर है, अदरवाइज अगर white colour का ड्रेस है तब देखिए आप, तो आ रहा है इसमें white colour आ रहा है, तो white colour को क्या कर देगा ये, कहेगा ना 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 मुझे पसंद नहीं है, ठीक है, भेज दिया, वापस भेज दिया।
उसके बाद देखो violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, सातों कलर बारी बारी से इस पर आ रहे हैं। बारी बारी से क्यों, सब एक साथ ही आ रहे हैं, लेकिन इस कलर ने एक भी कलर को अपने पास नहीं रखा, क्योंकि इसको एक भी कलर पसंद नहीं आया, तो इसने सारे कलर को उठा करके फेंक दिया, ठीक है। तो जब सारे ही कलर चले जाएंगे तो सारे कलर के साथ उसकी गर्माहट भी चली जाएगी और आपका शरीर कैसा रहेगा, ठंडा। आपको कैसा महसूस होगा, कूल, ठंडा महसूस होगा, गर्माहट नहीं होगी, ठीक है। तो इसीलिए हम गर्मी के दिनों में, है ना, लाइट कलर के ड्रेस पहनते हैं या white colour के ड्रेस पहनना पसंद करते हैं, इसी को हम प्रीफर करते हैं ताकि एक भी कलर यहाँ पर रुके ना। और जब एक भी कलर नहीं रुकेगा तो उससे क्या होगा, उससे होगा ये कि कलर नहीं आ रहा, रुक रहा है तो अग-, उसकी हीट भी नहीं रुकेगी और हमारा शरीर कैसा फील करेगा, कूल, ठंडा, ठीक है। तो सारे कलर यहाँ से हट जाते हैं और जब सारे कलर यहाँ से निकल जाते हैं, देखो इसने जब सारे कलर को यहाँ पर रोक लिया है तो ऑल कलर इसके अंदर है, सारे कलर इसके अंदर है, तो आपकी आंखों पर या चीकू की आंखों पर, ठीक है, एक भी कलर नहीं पहुंच पा रहा है, एक भी कलर नहीं पहुंच पा रहा है, सारे कलर को तो इसने रोक लिया है। तो चीकू को ये ड्रेस कैसा दिखाई देगा, इस समय ये ड्रेस इसको दिखाई देगा black colour का, ठीक है। अब अगर ऑल कलर्स, ऑल कलर्स अगर आ, आ जाएंगे आंखों पर, है ना, देखो ये वाला भी कलर आ रहा है, ये वाला भी आ रहा है, ये वाला भी आ रहा है, सातों कलर का कॉम्बिनेशन अगर चीकू की आंखों पर आएगा, सातों कलर आएंगे, तो ये सारे कलर मिल करके ये ड्रेस चीकू को कैसा दिखाई देगा, ये दिखाई देगा white colour का, क्योंकि combination of all colours, all colours का कॉम्बिनेशन क्योंकि क्या होता है, ये होता है white, है ना। तो ऑल कलर का कॉम्बिनेशन जब white होता है तो चीकू को ये ड्रेस भी कैसा दिखाई देगा, white दिखाई देगा। और white colour से पूछा जाए कि तुम्हारे पास कोई कलर है क्या, तो कहता नहीं, मैंने तो सारे कलर्स को वापस भेज दिया, तो इसलिए मेरे पास कोई हीट नहीं है, ठीक है। तो इसके पास white colour के पास कोई भी हीट नहीं है, तो जब हीट नहीं रहेगा इसके पास तो कोई गर्माहट नहीं होगी, तो शरीर को ये कैसा रखेगा बच्चों, ये शरीर को रखेगा ठंडा, ठीक है, कूल कूल, है ना, ठंडा कूल कूल रखेगा। और ये ब्लैक वाला, ब्लैक वाले ने क्या किया है, सारे कलर रख लिया है, तो इसकी वजह से इसके पास क्या है, बहुत सारा इसके पास हीट अवेलेबल होता है, और बहुत सारा हीट होने की वजह से ये हमारे शरीर को कैसा रखेगा, ये हमारे शरीर को रखेगा गर्म। और winter सीजन में शरीर को गर्म रखने की रिक्वायरमेंट है, तो winter में शरीर को गर्म रखा जाएगा। और अगर हम summer की बात करें तो summer में हमारे शरीर को ठंडा रखने की ज़रूरत होती है। तो summer में रिक्वायरमेंट क्या थी कि शरीर को ठंडा रखा जाए, तो white कलर शरीर को ठंडा रखेगा। white कलर या light colour का जो भी कलर ड्रेस होगा वो हमारे शरीर को क्या रखेगा, ठंडा रखेगा, और black colour जो है वो हमारे शरीर को गर्म रखेगा। इस वजह से हम सर्दी में पहनेंगे black colour का ड्रेस और गर्मी में पहनेंगे white कलर का ड्रेस। और केवल यही कलर नहीं, white का मतलब white एंड light colour का ड्रेस, ठीक है, यहाँ पर black एंड dark colour के ड्रेस। ओके बच्चों, तो I hope कि चीकू को अपना आंसर मिल गया, चीकू को आंसर मिल गया, ठीक है, और आंसर मिल गया, ये खुश हो गया, मुंशीलाल जी को बोला thank you पापा, ठीक है। उसी तरीके से आपको भी आंसर मिल गया, आंसर मिल गया है तो श्वेता माँ को भी कमेंट में thank you बोलिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए। ओके बच्चों, तो स्टडी करते रहिए। Okay, have nice day.